गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम विश्व के बुगोल में या फिर विश्व के प्रादेशिक बुगोल में अलग-लग देशों के बारे में चर्चा कर रहे थे जिसमें हमने पहले संयुक्तराज्य अमेरिका के बारे में चर्चा की है और अब हम जिस देश के बारे में चर्चा कर रहे हैं वह हैं चाइना देश चीन चीन की बात कर रहे तो यह हमारा पडोसी देश भी है हाला कि इसके साथ हमारे संबंद इतने अच्छे नहीं रही है लेकिन यह हमारे सब्जेक्ट का एक टॉपिक है तो उसके लिए हम इसको अच्छे से बढ़ेंगे जो हमने पिछली वीडियोज बनाई हैं उसमें हमने चीन का समाने प्रिचे कर लिया है और उसके साथ ही चीन का ध्रातलिय सब रूप कैसा है और इस सब के बारे में चीन की जलवाईयू के बारे में और चीन के अपवात अंतर के बारे में बात कर लिए है आज की वीडियो में हम चीन की वनस्पती के बारे में बात करेंगे कि चीन में कौन-कौन सी प्रकर्थिक वनस्पती पाई जाती है जिसको हम चीन की प्रकर्थिक वनस्पती या फिर कहते हैं Natural Vegetation of China अगर हम चीन में प्रकर्थिक वनस्पती की बात करें तो प्राचीन काल में जो चाइना था यहां पर वनस्पती जो थी यह 41 प्रतिशत भाग पर वनों का ही बिस्तार था लगबग 41 प्रतिशत भाग पर बन थे लेकिन आप लोगों को पता है कि चीन में पॉपुलेशन बहुत जादा है जनसंख्या जैसे जैसे बढ़ती की वनों का विनाश होता गया और वहीं अगर हम बात करें सामंत काल की तो सामंत काल में तो क्या था कि उस समय शिकार का बहुत जादा प्रचलन था और आप ये भी मान सकते हो कि उस समय लोगों का एक शौंक था शिकार करना शिकार करने के लिए वो क्या करते थे चंगलों को आग लगा देते थे और वनों को आग लगने से क्या होता था कि वहाँ पर अगर कोई जीव जनतु होगा तो वह निकलकर बाहर आ जाएगा और वह उसका शिकार कर देंगे तो इसी चक्तर में क्या होता था कि वनों को आग लगा दी जाती थी जिससे की बहुत जादा वनों का क्या हो गया विनाश हो गया और वहीं हम आज की बात करें तो आज क्या है चीन के लगबग 10 प्रतिशत भाग पर ही वनों का विस्तार रह गया है अगर हम बात करें कि चीन के इन 10 प्रतिशत भाग पर जब वनों का विस्तार है तो वहाँ पर वन पाई कौन कौन से जाते हैं या फिर चीन में कौन कौन सी प्रकतिक वनस्पती मिलती है तो इसी पर आजम चर्चा करेंगे सबसे पहले अगर हम बात करें जो चाइना की प्रकतिक वनस्पती है तो चाइना में क्या है कि जो प्रकतिक वनस्पती है आपको पता है यह है बहुत जादा क्या है मतलब विकास करने वाला देश है तो बहुत ज्यादा विभीनता वाला देश है तो जिसकी वज़े से क्या है कि यहां पर बहुत ज्यादा विभीनता होने के कारण वनस्पती में भी क्या मिलती है बहुत विभीनताएं मिलती है सबसे पहले जो यहां पर वनस्पती पाई जाती है वे हैं मरू भूमी की बनस्पती मरू भूमी आप सभी लोग इससे प्रीची तो मरू का मतलब क्या होता है मरू स्थली भूमी जाने कि मरू स्थली भूमी पर कौन-कौन सी बनस्पती पाई जाती है तो मरू स्थली भूमी की बात करते हैं तो जो चाइना है यहां पर क्या है आपको जब चाइना का भौतिक सवरूप बताया था यहां फिर चाइना का ध्रहतलिय सवरूप बढ़ाया था तो उसमें बताया था कि चाइना में क्या है गोबी का मरुस्तल पाया जाता है गोबी का मरुस्तल हो गया और तकना मकान हो गया यह क्शेत्र ऐसे यहां पर क्या है और इनी ख्षेत्रों में यहां पर क्या है उतीfund बीद होती है स्टैपीज जो घास है यहां आंतिक मगोलिया हो गया, तिबबत हो गया, सिक्यांग हो गया, यहां पर क्या है यहां पाई जाती है पर यह अगर बात करें स्टैपीज घास की तो इन प्रामतों में चोटी चोटी घास मिलती है और वही अगर हम बात करें दक्षनी पूर्वी भाग की जो चाइना का दक्षनी पूर्वी भाग है तो यहाँ पर क्या है कुछ लंपी घंसी देखने को मिलती है तीसरे नमबर पर बात करें तो यहाँ पर अर्ध शुष्क जाडिया मिलती है अर्द शुष्क जाडियां ये किन प्रांतों में मिलती है चाइना का शांसी प्रांतों हो गया, शैंसी प्रांतों हो गया, कांसु प्रांतों हो गया ये मुख्या रूप से व्रक्ष यहां पर मिलते हैं नेक्स टर्म बात करते हैं शुष्क पर्वतिय वनस्पति अब देखो शुष्क है और मिलेगी कहां पर पर्वतों पर क्योंकि इसका नम क्या है पर्वतिय वनस्पतिय पर्वतों पर मिल रही है तो यह जो है यह क्या है पूर्वी तिब्बत का पठार हो गया ठीक है और इसके लावा उत्री पश्मी कांसु प्रांथ हो गया यहाँ पर क्या है शुष्क परवतिय वनस्पति मिलती है और इसमें अगर बात करें पूर्वी तिब्बत और उत्री पश्मी कांसु प्रांथ म तो यहाँ पर व्रक्ष और इसके साथ घास दोनों ही मिलेगी अगर हम व्रक्ष की बात करें तो व्रक्ष यहाँ पर क्या है पॉपलर हो गया सब्रूस हो गया और फर हो गया यह मुख्य रूप से यहाँ पर व्रक्ष देखने को मिलते हैं इसके बाद next बात करते हैं पठारी प्रदेशों की वनस्पति आप लोगों को जब चीन का ध्राकलिया सवरूप पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि चीन में क्या है परवत, पठार, मरुस्थल, मतलब की सारी विभीनता देखने को मिलती है तो अब जिस वनस्पति की बात कर रहे हैं वो कहा है पठारी प्रदेशों की जयने कि पठार में कौन-कौन सी वनस्पति मिलती है तो पठारी प्रदेशों की बात करें तो इसमें आजाता है मंगोलिया का सीमावर्दी पठारी बाग जो मंगोलिया क्षेत्र है वहां का क्या है उसके साथ जो सीमावर्दी पठारी भाग है उसकी बात हो रही है और यहाँ पर जो वनस्पती मिलती है वो कौन सी मिलती है चोड़ी पत्तों वाली पत्त जड़ वन मिलते हैं जानी कि पत्ते उनके चोड़े होते हैं लेकिन वो पत्त जड़ होते हैं पत्त जड़ का मतलब क्या होता है कि उनके पत्त जड़ जाते हैं यह बनस्पती मुख्यारूप से यह बन मिलते हैं इसके बाद बाद करें नेक्स्ट मिश्रित बन मिश्रित का मतलब क्या है कि यहां पर कौंदारी बन्द भी मिलेंगे और पत्जड बन्द भी मिलेंगे अगर इनकी बात करें तो यह दक्ष्नी पूर्वी हो गया और उत्री हो गया इन परवतों की उंचाई से क्या है अगर ढाल के अनुसार देखे तो यह बनस्पती अलग लग देखने को मिलती है जानी कि उ कौंदारी बनस्पती मिलती है पत्जड मिश्रितवन मिलती है जानी कि कौंदारी और पत्जड मिश्रितवन इस परकार के बन्द देखने को मिलती है इसमें अगर व्रक्षों की बात करें तो यहाँ पर ओक हो गया चेस्टनट हो गया चीड हो गया और मैपुल हो गया यह म यह साइप्रस обнаруж questi boyei के इन दोनकित थारकों , गचा wow निचले प्रदेश की बात ने हुए है कोあの पर कान सी बनस्पती मिलती है साइप्रस बांस ताड बरगट यह मुख्यारूप से मिलते हैं क्या है bakalım क्या है ? एक साइप्रस बांस ताड और बरगट यह व्रक्ष मुखयरुप से मिलेंगे, इसके अलावा आप कहीं कहीं पर वहां पर ओक भी देख सकते हो, जो ओक होता है एक वैसे जाड़ी के नूमा ही होता है, तो यह भी आप क्या है, वहां पर इन व्रक्षों के साथ देखने को मिलता है, नेक्स्ट बात करते हैं, उपोश बताई हुई है, तो जो यांग सिटी नदी है, उसके दक्षिन की बात हो रही है, उसके दक्षिन में क्या है, चोड़ी पत्ती वाले जो उपोशन कटी बंदिया, सदा बहार वन मिलते हैं, उनकी पत्तिगां चोड़ी होती है, और जो वन मिलते हैं, वैक उनकों से चीर, फ यहां पर बातो हो रहे हैं उस्षुल्कटी बंदी है चोड़ीपत्ती वाले बंडरु इस में अगर बनों की बात करते हैं मुख्याद रुप से बंडर्ण मिलते हैं तो इस परकार जो वीडियो में आजम ने देखा, क्या है, सबसे पहले मरू भूमी की वनस्पती, फिर स्टैपी वनस्पती, आर्थ शुष्ठ चाडिया होगी तीसरे नमबर पर, चौते परकार की जो वनस्पती है, शुष्ठ परवतिया वनस्पती, पांचवे नमबर पर है पठाणी परदेशों की वनस्पती, छड़े नमबर पर है मिश्रित वन, शाथ में पर है जैच्वान की निश्ले परदेशों की वनस्पती, आठ में पर है उपोशन वन, और नॉमा है उशन कटी वन दिया है, चौड़ी पती वाले वन, तो ये क्या था कि जैसे ही चाईना कि ध्रातलिय सरूप में विबिंदता मिलती है उसी के अधार पर गया है यहाँ पे वनस्पती में विबिंदताइं देखने को मिलती है तो आप इसको अच्छे से कॉपी पर भी नोट कर लेना इसके नोट भी बना लेना क्योंकि यह जो अगर हम बात करते हैं वनस्पती की तो अक्सर वनस्पती को लेकर कंफ्यूजन रहती है तो आप अच्छे से इसको वीडियो को देखके उसको अच्छे से नोट कर लेना I hope आपको यह सारा समझ आ गया होगा Thank you